हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने विंडोज़ laptop या फिर डेस्कटॉप में real time internet speed meter को किस तरह से इनेबल कर सकते हैं। जैसे कि आप यहां पर मेरे taskbar में देख सकते हैं, यहां पर रियल टाइम स्पीड दिखाई दे रही है। जैसे कि मैं यहां पर कुछ भी अभी सर्च करूंगा तो ये देखिए ब्राउज़र ओपन किया। अब यहाँ पर मैं यूट्यूब खोलता हूँ तो ये देखिए जो रियल टाइम स्पीड है वो यहाँ पर शो हो रही है। तो आज की इस वीडियो में मैं यही आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने laptop या फिर डेस्कटॉप में इसे किस तरह से इनेबल करेंगे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, एक छोटा सा ऐप है जिसे आपको इंस्टॉल करना होगा। करीब छः या सात एम बी का एक ऐप रहता है, internet speed meter, आपको उसे इंस्टॉल करना है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी मेरे laptop में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप इसे कहाँ से इंस्टॉल करेंगे। तो जो इंस्टॉल्ड है पहले मैं इसे अनइंस्टॉल करता हूँ। तो मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ स्पीड मीटर, ठीक है। तो ये ऐप है, इसे आप देख सकते हैं अभी इंस्टॉल है, ठीक है। तो अब हम इसे पहले यहाँ से अनइंस्टॉल कर लेते हैं क्योंकि मैं दोबारा से पूरा सेटअप आपको दिखाने वाला हूँ। अनइंस्टॉल, ठीक है, ये अभी इंस्टॉल हो चुका है, हाँ। और अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इसे कहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपल आपको क्या करना है, आपको यहाँ से अपने डेस्कटॉप में स्टोर को ओपन करना है, Microsoft Store को। तो यहाँ पर सर्च करूँगा स्टोर, ये आप देख सकते हैं Microsoft Store. यहाँ पर अगर आपने लॉगिन नहीं किया है तो आपको यहाँ पर अपने Microsoft अकाउंट से लॉगिन कर लेना है, ठीक है। ये हमारा स्टोर ओपन हो चुका है। अब मैं यहाँ पर सर्च करूँगा फिर से वही ऐप, net speed meter, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ये इसका प्लस वर्जन है, लेकिन फ़िलहाल हमारा इसी ऐप से काम चल जाएगा। तो मैं इसे ओपन करता हूँ, ठीक है। अब देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं इंस्टॉल दिखा रहा है, इसे हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो ठीक है, इसका एक नया अपडेट आ चुका है, ये फाइव एम बी के भी अंदर हो गया है। देखिए अब ये इंस्टॉल हो गया। अब हम इसे यहाँ से करते हैं ओपन, ठीक है। हम यहाँ से स्टोर को बंद कर देते हैं। अब ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जो रियल टाइम स्पीड है वो शो होने लगी है। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इसे taskbar पर कैसे लाएंगे और कुछ थोड़ी एक्स्ट्रा सेटिंग्स है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप इसे मैनुअली भी यहाँ से ऐसे taskbar पर रख सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा ऑप्शन ये रहेगा, आपको यहाँ से इसके आइकन पर जाना है। यहाँ पर हम राइट क्लिक करेंगे, ठीक है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कीप इन taskbar का ऑप्शन दिखेगा, इस पर हमें टैप करना है।
ठीक है, तो ये जो है हमारा taskbar में सेट हो चुका है। ठीक है, इसके बाद हम क्या करेंगे, फिर से यहाँ पर Right-click करेंगे और ये जो स्पीड रिफ्रेश टाइम है ना, इसे हम फास्ट कर देंगे, तो ये आधे सेकंड के अंदर रिफ्रेश करेगा। ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद में एक तीसरी सेटिंग आपको करनी है। आप यहाँ से जाएंगे सेटिंग्स में। ठीक है, सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ से आप चाहें तो इसका जो ये साइज है फॉन्ट का, इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल एक काम आपको करना है, आप इसे यहाँ से बोल्ड कर देंगे। ठीक है, बोल्ड कर देंगे तो ये अच्छे से विजिबल होगा और आपको आसानी से ये जब भी आप ब्राउजिंग करेंगे तो आपको ये दिखाई देगा। ठीक है, तो अभी हम इसे कर देते हैं क्लोज और अब आपका जो रियल टाइम स्पीड कनेक्शन है वो यहाँ पर आपको दिखाई देता रहेगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो आप इसे ज़रूर लाइक करिए और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching this video. Bye and take care.